हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मध्यकालीन इतिहास में आज हम चर्चा अकबर पे करेंगे। शुरू करते हैं। तो आप लोग लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। सो हुमायूं ने जब दोबारा सत्ता को प्राप्त किया 1555 में, तब उन्होंने मच्छीवाड़ा का युद्ध जीता और सरहिंद का युद्ध जीता। ये दो युद्ध जो है क्रमशः हुमायूं ने जीता था। हुमायूं का सीढ़ी से गिर करके जब मृत्यु हो गया तो उसके लिए लेनपुल ने बोला था कि हुमायूं पूरी ज़िंदगी लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते लड़खड़ाते मर गया। जिस समय हुमायूं की मृत्यु हुई, अकबर पंजाब में था। अकबर की उस समय उम्र चौदह वर्ष से कम थी, तेरह वर्ष कुछ महीने के थे अकबर। तो पंजाब में ही कालानौर में बैरम खां ने, जो हुमायूं का सेनापति था, बैरम खां के संरक्षण में अकबर को ईंट का सिंहासन बना करके राज्याभिषेक हुआ। यानी कि ईंट का सिंहासन बनाया गया और उस पर अकबर को बैठा करके उन्हें बादशाह आलम घोषित किया गया, यानी बादशाह घोषित किया गया। अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 को राजा बीसलदेव के यहाँ हुआ था। क्योंकि उस समय हुमायूं निर्वासित जीवन जी रहे थे। शेरशाह सूरी से कन्नौज के यानी बिलग्राम के युद्ध के पश्चात जब वो भारत से भागे थे, तब उस समय राणा बीसलदेव के यहाँ इन्हें संरक्षण प्राप्त हुआ था और वहीं पर हमीदा बानो बेगम से विवाह किए थे और अकबर का जन्म वहीं पे हुआ था। अकबर की मृत्यु 25 अक्टूबर 1605 को हुआ था। अकबर का पूरा नाम जमालुद्दीन मोहम्मद अकबर था। जमालुद्दीन मोहम्मद अकबर था।
अकबर जब गवर्नर के पद पे थे तब इनका संरक्षण अस्करी था। अस्करी इनके चाचा थे। और जब ये बादशाह बने तब बैरम खां का संरक्षण प्राप्त हुआ। पानीपत के दूसरे युद्ध में 1556 से 1560 तक ये बैरम खां के संरक्षण में थे। 1560 से चौंसठ तक ये अपनी माँ और महामनगा यानी पेटीकोट शासन कहा जाता है, पेटीकोट शासन या पर्दा शासन, पर्दा शासन के अंतर्गत थे। अब अकबर के जब दिल्ली के तरफ कूच किया तब आदिल शाह के सेनापति हेमू से उनका सामना हुआ। मिर्जा अब्दुल कासिम, मिर्जा अब्दुल कासिम मौलवी थे। इन्होंने जब अकबर का राज्याभिषेक हुआ तो उन, उनके लिए दुआ इन्होंने किया था और इन्होंने ही नमाज पढ़ी थी और खुतबा पढ़ा था अकबर के नाम का। जैसे हिंदू शासक होता था तो पंडित जो है श्लोक मंत्र पढ़ता है, उसी तरह जब कोई मुस्लिम शासक होता है तब उनके नाम का खुतबा और उनके नाम से जो है अल्लाह का शुक्रिया अदा किया जाता है। तो ये काम मिर्ज़ा अब्दुल कासिम ने किया था। अकबर जब दिल्ली की तरफ कूच किया तो आदिल शाह के सेनापति हेमू युद्ध करने के लिए तैयार था। अब हेमू जब युद्ध करने के लिए तैयार था तो पानीपत का दूसरा युद्ध लाजमी हो गया। पानीपत का दूसरा युद्ध पाँच नवंबर पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन को पानीपत का दूसरा युद्ध लड़ा गया। एक तरफ बैरम खां थे और दूसरी तरफ हेमू। बैरम खां अकबर के सेनापति और हेमू आदिल शाह के सेनापति, आदिल शाह के सेनापति थे। दोनों में युद्ध होता है और हेमू मार दिए जाते हैं। एक बात हेमू के बारे में और याद रहे, हेमू अंतिम हिंदू था जिसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया था। हेमू अंतिम हिंदू था जिसने विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया था। उपाधि धारण किया था। तो पानीपत का दूसरा युद्ध लड़ा गया, उसमें हेमू मार दिया गया और बैरम खां ने विजय घोषित करते हुए अकबर को दिल्ली और लाल किला पर कब्जा दिलाया। राज्याभिषेक 14 फरवरी 1556 को पंजाब के कालानौर में हुआ। मिर्जा अब्दुल कासिम के द्वारा राज्याभिषेक करवाया गया था। पानीपत का दूसरा युद्ध 5 नवंबर 1556 को लड़ा गया, उसमें हेमू पराजित हुआ और मार दिया गया। अब तिलवाड़ा का युद्ध हुआ 1560 में। 1560 में तिलवाड़ा का युद्ध होता है। इसमें माना जाता है कि अकबर अब बड़े हो रहे थे, यानी अकबर 18 वर्ष के हो रहे थे और बैरम खां अभी भी अपने नियमों को अकबर पर थोपना चाहते थे। अकबर को अब पसंद नहीं था कि उनके ऊपर हुक्म चलाया जाए। जबकि अकबर बच्चे थे तो बैरम खां की बात मानते चले आए, लेकिन जब अकबर अब बड़े हो रहे थे फिर भी बैरम खां अभी भी सत्ता पर नियंत्रण रखना चाहते थे। अकबर ने बैरम खां को चेतावनी दिया कि अब आप चले जाएं, लेकिन तभी बैरम खां ने विद्रोह कर दिया और विद्रोह में अकबर ने बैरम खां को तिलवाड़ा के युद्ध में पराजित कर दिया।
पराजित करके बैरम खां को बंदी बना लिया गया। जब बैरम खां को बंदी बना लिया गया, इनके पुत्र थे रहीम खान ए खाना। रहीम खान ए खाना, ये अकबर से उम्र में बड़े भी थे, रहीम खान ए खाना। लेकिन जब बैरम खां को बंदी बनाया गया तो अकबर ने बैरम खां को कुछ नहीं कहा। उन्होंने कहा जो कि आपने हमारे पिता और हमारी सेवा किया है, इसलिए आप मक्का चले जाएं और राजनीति छोड़ दें। इनको मक्का भेज दिया। मक्का जा ही रहे थे कि रास्ते में एक अफगान मुबारक शाह ने इनकी हत्या कर दिया, बैरम खां की हत्या कर दिया। और बैरम खां की जब हत्या कर दिया तो वह ये कहते हुए हत्या किया कि जिस समय मच्छीवाड़ा का युद्ध हो रहा था तो हमारे वालिद साहब को, यानी हमारे पिता साहब को बैरम खां ने कत्ल कर दिया था और मैंने बदला ले लिया। मतलब मुबारक शाह ने अपने पिता का बदला बैरम खां को मार करके लिया। जब बैरम खां मार दिए गए तब बैरम खां की विधवा से अकबर ने विवाह कर लिया। बैरम खां की विधवा उस समय पचपन साल के आसपास की रही होंगी, क्योंकि रहीम खान ए खाना ही चालीस पैंतालीस साल के थे। और रहीम खान खाना को इन्होंने अपना पुत्र घोषित किया अकबर ने। अट्ठारह साल का बाप और पैंतालीस साल का बेटा। बैरम खां की विधवा से जब विवाह कर लिए तो उनको अपने हर्रम में एक सम्मान दिया। अब आप लोग अकबर को कह रहे होंगे कितना नीच है, अभी बताते हैं, फिर आप, आप ही का मनसा बदल जाएगा कि वो नीच नहीं है। जब बैरम खां मार दिए गए, अब बैरम खां ने हुमायूं के साथ साथ अकबर की भी सेवा किया था। सही गलत कुछ भी हो, जब आवश्यकता थी अकबर की तब बैरम खां ने साथ दिया था। ऐसे ही बैरम खां के बीवी को रखना वो सम्मान शायद नहीं मिलता, इसलिए हर्रम में उन्हें महिषी का सम्मान मिले, राजरानी का सम्मान मिले, इसलिए अकबर ने निकाह कर लिया। निकाह करके उन्हें हर्रम में सम्मान दिलाया और साथ ही रहीम खान खाना को रहीम खान खाना को अपना पुत्र घोषित करके इन्हें अच्छे पद पे नियुक्त किया, यानी अपने नवरत्नों में इनको शामिल किया, यानी दोनों को सम्मान दिया। अब बैरम खां के संरक्षण जब इनका छूटा तब इनके ऊपर महामनगा महामनगा और हमीदा बानो बेगम, हमीदा बानो बेगम, इन लोगों का प्रभाव अकबर पे अभी बना रहा और इसीलिए 60 से 1560 से 64 को पर्दा शासन, पर्दा शासन या पेटीकोट शासन, पेटीकोट शासन इसलिए कहा जाता है क्योंकि महामनगा का प्रभाव कुछ ज़्यादा दिखने लगा था और कुछ ज़्यादा हस्तक्षेप होने लगा था। इसे जा करके 1564 में अकबर ने इससे भी छुटकारा पाया। यानी 1564 के बाद अकबर स्वयं निर्णय लेने लगे और यानी कि कहा जा सकता है कि पंद्रह से ही अकबर अपने निर्णय से काम करने लगे थे, लेकिन पर्दा शासन से छुटकारा उन्हें चौंसठ में मिला। तो अकबर का पर्दा शासन साठ से चौंसठ तक महामनगा और हमीदा बानो बेगम, हमीदा बानो बेगम इनकी माता थीं और महामनगा इनके हर्रम की एक महिला थीं जो इनको चलाती थीं। अकबर का जो राजत्व सिद्धांत था ये दैवीय सिद्धांत पे विश्वास करते थे। अच्छा, अकबर को दैवीय सिद्धांत का भरोसा क्यों हुआ? अकबर की माँ थी सिया, पिता थे सुन्नी। माता सिया, पिता सुन्नी, जन्म हिंदू परिवार में। जब जन्म हुआ उस समय हिंदू परिवार के वो थे, अतिथि थे, क्योंकि इनके पिता भागे हुए थे और शादी करने के बाद जब इनका जन्म होना था तो राणा वीर साल के यहाँ ही थे। तो जब इनका जन्म हुआ तो इनके आसपास के जो आवरण थे वो हिंदू आवरण था और इसीलिए अकबर पे ये प्रभाव पड़ा कि वो सर्वधर्म समभाव की बात करने लगा और अकबर हर धर्म पे भरोसा करता था और सबको सम्मान देता था। दैवीय सिद्धांत पे राजा का पद था। राजत्व उदार निरंकुशता पर आधारित था और अकबर ने अपने कार्यों को अपने आधार पर चलाना शुरू कर दिया था चौंसठ के बाद। अकबर का साम्राज्य विस्तार। अब अकबर सत्ता पे काबिज हो चुके थे और उनके प्रतिद्वंदी हेमू मारे जा चुके थे। अब अकबर का साम्राज्य विस्तार प्रारंभ हुआ, क्योंकि अब उनको प्रतिद्वंदिता के रूप में बैरम खां भी नहीं थे। बैरम खां भी मारे जा चुके थे 1560 में। अकबर अब स्वयं निर्णय लेकर के अपने कार्यों को आगे बढ़ाना प्रारंभ किए थे। अकबर का साम्राज्य विस्तार के रूप में पहला अभियान मालवा का था। मालवा पर अकबर ने पहला अभियान किया और अपने दो सेनापति अधम खां और पीर मोहम्मद खां, पीर मोहम्मद खां इनको नेतृत्व दिया और मालवा जीतने के लिए हुक्म दिया। यानी अकबर का पहला आक्रमण मालवा के शासक बाज बहादुर के ऊपर था। दोनों के मध्य घमासान युद्ध हुआ, लेकिन अंततः बाज बहादुर पराजित हो गए। पराजित होने के बाद में अपनी जान बचा करके ये बुरहानपुर भाग गए। जब ये बुरहानपुर भाग गए और ये खबर रानी को मिला, रानी का नाम था रूपमती, ये अत्यंत सुंदर थी। कहा जाता है कि रानी पद्मावती के बाद अगर कोई बाद में फिर सुंदर स्त्री पैदा हुई तो रूपमती थी। जब इनको जानकारी हुआ कि हमारे शासक पराजित हो गए हैं, तब इन्होंने अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए आत्महत्या कर लिया। इन्होंने आत्महत्या कर लिया और मालवा अकबर के अधीन हो गया। यानी अकबर का पहला आक्रमण याद रखिएगा, पहला आक्रमण पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में मालवा के शासक बाज बहादुर के ऊपर था। मुगल नेतृत्वकर्ता अधम खां और पीर मोहम्मद खां थे। मालवा का शासक पराजित हुआ और बुरहानपुर में शरण लिया। बाज बहादुर की पत्नी रूपमती ने आत्महत्या कर लिया। इतने पॉइंट आपको याद रखने हैं। अगला आक्रमण था गोंडवाना या गढ़कटंगा अभियान था पंद्रह का। पंद्रह का जब अभियान हुआ, मालवा जीतने के बाद में अधम खां को कड़ा यानी इलाहाबाद का सूबेदार बना दिया गया था।
अब गढ़कटंगा को जीतने के लिए अधम खां को आदेश दिया गया। गोंडवाना जो कि जबलपुर के पास था, मध्य प्रदेश में जबलपुर, मालवा से थोड़ा नीचे था। जबलपुर के पास में चौरागढ़ इनकी राजधानी थी, गोंडवाना राज्य की राजधानी चौरागढ़ थी और चौरागढ़ में राजा की मृत्यु हो चुकी थी। एक अल्पवयस्क पुत्र वीर नारायण राजा था और इनकी माँ रानी दुर्गावती, इनका नाम आप याद कर लीजिए दुर्गावती का। ये बहुत ही महत्वाकांक्षी, बहुत ही योग्य महिला थी। इन्होंने कहा था कि मेरा पुत्र अल्पवयस्क जरूर है, लेकिन वो राजा है और हम उसके बिहाफ पर युद्ध का नेतृत्व करेंगे और युद्ध जीतेंगे भी। ये तलवारबाजी में महारथ महारथी थी, जैसे कि मराठा में तारा थी, उसी तरह से जबलपुर गोंडवाना गढ़कटंगा अभियान के समय वहाँ की रानी दुर्गावती भी तलवारबाजी में निपुण थीं। इन्होंने मुगल सेना के छक्के छुड़ा दिए थे, लेकिन अंततः महिला होने के नाते कुछ न कुछ मर्यादाएं थीं, उस मर्यादाओं को याद करते हुए ये पकड़ी गईं और बंदी बनाए जाने वाली ही थी कि इन्होंने अपने अस्तित्व में छुरा मार करके मारकर हत्या, अपना आत्महत्या कर लिया। और ये जानकारी जब अकबर को मिला तो अकबर ने इन्हें सम्मान के रूप में देखा और एक सम्मान सहित इनका उच्चारण किया था कि ऐसी महिलाएं भी हैं, लेकिन इस्लाम में महिलाओं का क्या मतलब, एक रजिया थी उसे भी मार दिए, दूसरा कहाँ पैदा हो जाएंगी। तो गोंडवाना यानी गढ़कटंगा अभियान में वीर नारायण राजा थे और उनकी माँ रानी दुर्गावती संरक्षक थीं और संरक्षक के रूप में आसफ खां ने रानी दुर्गावती को पराजित किया और रानी ने बंदी बनाए जाने के भय के कारण छुरा मार करके आत्महत्या कर लिया। अब अकबर के जो पूरे कार्यकाल में सबसे महत्वपूर्ण था वो था राजस्थान का अभियान। राजस्थान के अभियान में अकबर की राजपूत नीति, राजपूत नीति जिसके कारण वो हिंदुस्तान पर अपनी सल्तनत, अपनी बादशाहत को मजबूत कर पाए। अगर राजस्थान के राजपूत अकबर का साथ नहीं देते तो हिंदुस्तान में मुगलों का इतिहास समाप्त हो जाता। अकबर का राजपूत से बहुत लगाव था, वो राजपूत नीति को इन्होंने क्रमशः लागू किया।
माना जाता है तीन चरणों में यह राजपूत नीति को समझे थे अकबर। और दमन, सहयोग और समझौता, दमन, सहयोग और समझौता के नीति के साथ राजपूतों से इन्होंने संबंध रखा और सहयोग में वैवाहिक संबंध सर्वाधिक था। लगभग राजपूतों की लड़कियों से अकबर ने विवाह किया था। किसी का भी जो भी राजा आता था अपनी लड़की अकबर को सौंप देता था। कैसी नीति थी उन लोगों की। वैवाहिक वैवाहिक संबंध ज़्यादा थे क्योंकि राजपूतों से युद्ध या समझौते के तहत विवाह ही होता था। अकबर को लोग अपनी लड़की दे देते थे और पहले शासक थे कछवाहा। इन्होंने अपनी पुत्री को अकबर को सौंप दिया और यहीं से वैवाहिक संबंध राजपूतों की शुरू हुई। यानी अकबर के जो राजपूत नीति थी उसमें दमन, सहयोग और समझौता पर आधारित था। तीन चरणों में माना जाता है। तो हम अब अकबर के राजस्थान अभियान और राजपूत नीति पर चर्चा करेंगे। अकबर का राजस्थान पर अभियान प्रारंभ हुआ और आमेर के पास जैसे ही पहुंचते हैं अकबर, आमेर के पास जैसे ही पहुंचते हैं तो वहां के शासक थे कछवाहा शासक, उनका नाम था भारमल। ये युद्ध नहीं कर रहे हैं, ये पहुंच करके अकबर का स्वागत कर रहे हैं और अपनी पगड़ी को, अपनी पगड़ी अकबर के सामने उतार देते हैं और अकबर को सम्मानपूर्वक अपने आंगन में ले जाते हैं, जहां पर अपनी पुत्री का विवाह कर देते हैं। पंद्रह सौ बासठ में स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार करने वाला कछवाहा शासक भारमल पहला राजपूत शासक था और अधीनता भी स्वीकार किया। भारमल ने अपनी पुत्री का विवाह भी अकबर से कर दिया। ये पहला राजपूत घटना था।
इसके बाद में आगे बढ़ते हैं अकबर और मेड़ता पर आक्रमण करते हैं। मेड़ता मेवाड़ के राजा उदय सिंह के जागीरदार के नियंत्रण में था। ध्यान रहे, मेवाड़ एक ऐसा राजपूत रियासत था जिसने न तो कभी मुगलों का संरक्षण स्वीकार किया। हाँ, जब जहांगीर आएंगे, शाहजहां जब जो खुसरो थे, खुर्रम, खुर्रम के अधीनता में मेवाड़ कुछ समय के लिए जरूर नतमस्तक होता है, और नहीं तो यहाँ के राजा थे उदय सिंह, राणा उदय सिंह, राणा सांगा यहीं के थे जो बाबर से युद्ध किए थे। राणा प्रताप जो अकबर से युद्ध करेंगे, ये जो महान योद्धा थे ये सब मेवाड़ के ही थे। मेवाड़ का अपना अलग इतिहास था, था का है भी। मेवाड़ के अंतर्गत मेड़ता राजा उदय सिंह के जागीरदार जयमल के, जयमल के अधीन आता था। जयमल राजा उदय सिंह के भरोसेमंद सेनापतियों में से एक थे, बहुत वीर थे लोग। जब यहाँ पर अकबर ने अधिकार कर लिया पंद्रह सौ बासठ में, मुगल अधिकारी सरफुद्दीन ने आक्रमण करके इस पर अधिकार कर लिया, तो इसे मेवाड़ ने अपनी चुनौती को समझा कि ये चुनौती अब हमारे ऊपर आएगी, और उदय सिंह हो गए सतर्क। और जयमल तथा फतेह सिंह, इन दोनों लोगों को पूरी सुरक्षा की गारंटी के साथ में पूरी जिम्मेदारी दिया गया मेवाड़ का, और उदय सिंह मेवाड़ से निकल लिए। मेवाड़ पे पंद्रह सौ सड़सठ में अकबर ने आक्रमण किया। कहाँ पे? मेवाड़ पे। चार महीने तक अकबर घेरा डाले रहे। और जो कि मेवाड़ से राज, राजा उदय सिंह, वो मेवाड़ के राजा को राणा आगे लगाते थे लोग। राणा उदय सिंह मेवाड़ से गुप्त मार्ग से निकल चुके थे। अब यहाँ पे केवल जयमल और फतेह सिंह फतेह सिंह को फत्ता भी कहा जाता था, फत्ता। फतेह सिंह ये दो सेनापति थे जिनके हाथ में मेवाड़ की सुरक्षा थी। चार महीने तक अकबर परेशान थे, लेकिन कुछ नहीं कर पाए। लेकिन दुर्भाग्य था जयमल का कि एक समय अकबर के बंदूक के निशाने पे आ गए। बंदूक से जयमल को अकबर ने मार दिया। जब अकबर ने जयमल को मार दिया तब फतेह सिंह अपने परिवार के साथ और सैनिकों के साथ अकबर के ऊपर टूट पड़े, यानी अकबर के कैंप में आक्रमण कर दिए और आक्रमण करते हुए पूरे परिवार के साथ ये मार दिए गए। जोश में होश नहीं खोना चाहिए। चार महीना जहाँ रुके थे, लेकिन राशन भाई कब तक चलेगा। आक्रमण किए, इसमें फतेह सिंह की पत्नी, माँ और जितने सैनिक थे ये सब मौत के घाट उतार दिए गए। लेकिन राणा उदय सिंह को ना पा करके अकबर अपनी बेइज्जती को महसूस किया और शर्मिंदगी से वहाँ से वापस चला। तो आगरा के किले के गेट पर अकबर को लगा कि हम एक छोटे से सेनापतियों से इतने महीने लड़ते रहे, मेन राजा तो वहाँ था ही नहीं। तब जयमल और फतेह सिंह इन दोनों की वीरता से अकबर इतना ज़्यादा प्रभावित हुआ कि आगरा के किले के आगरा के किले के मेन गेट पर हाथी पर सवार दोनों की मूर्ति बनवाई। और सम्मानपूर्वक सम्मानपूर्वक उन्हें स्थापित करवाया। पंद्रह सौ उनहत्तर तक पंद्रह सौ उनहत्तर तक आते आते सभी राजपूत सभी राजपूतों ने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली। अकबर की अधीनता स्वीकार कर लिया सिवाय मेवाड़ के। मेवाड़ ने कहा कि मैं अधीनता स्वीकार करूं, ये मेरे पूर्वजों का अपमान होगा और लड़ते हुए मर जाऊं तो स्वर्ग में मुलाकात होगा। इनका एक कोटेशन होता था, ये युद्ध में लड़ते हुए मरना और मारना पसंद करते थे। लेकिन एक समय आता है कि इंसान टूटता है, लेकिन मेवाड़ के राजा कम से कम अकबर के आक्रमण के आगे तो नहीं झुके। बाद में कायर जब जन्म ले लेते हैं परिवार में तो ऐसा होता है। पंद्रह सौ उनहत्तर तक सभी राजपूतों ने अपने, कुछ लोगों ने अपनी पुत्री को दे करके, कुछ लोगों ने जागीर या सम्मान को गिरवी रख करके अकबर की अधीनता स्वीकार किया था, लेकिन मेवाड़ ने अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं किया था। तो दोस्तों, मैं अपने क्लास को यहीं पे समाप्त करता हूं और आप लोगों से निवेदन करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।